हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर dvighat samikaran से संबंधित एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक को यहाँ पे देखेंगे, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनता ही बनता है। फ्रेंड्स, इस टॉपिक से आपके बोर्ड के एग्जाम में 4 से 5 नंबर आता है, जो आपके एग्जाम के लिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये dvighat samikaran है, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे mulo ki prakriti, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए, मूलों की प्रकृति के बारे में पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका dvighat samikaran है क्या। फ्रेंड्स, आपके सामने ये dvighat samikaran है, A X square plus B X plus C equal to zero. इस रूप में आपको एक समीकरण देता है और उसमें पूछता है कि इस मूल की प्रकृति क्या है। देखिए फ्रेंड्स, आपको मूलों की प्रकृति के बारे में जानकारी होने से पहले आपको पता होना चाहिए कि dvighat samikaran का viviktikar क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, viviktikar को हम किससे दिखाते हैं, तो देखिए आप देखेंगे किताब में viviktikar लिखा होता है, viviktikar, ठीक है। viviktikar को फ्रेंड्स हम डी से दिखाते हैं और डी इक्वल टू होता है b square minus four A C, ठीक है। ये आपको फ्रेंड्स पता होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से इसके मूलों की प्रकृति के बारे में देखते हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला आप याद रखिएगा, पहला पॉइंट, यदि d का मान अर्थात viviktikar जो होता है, d का मान क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा और ये क्या बनेगा, आपका एक पूर्ण वर्ग होगा, पूर्ण वर्ग बनेगा, तो आपका ये मूलों की प्रकृति होगा। पहला नंबर तो ये धनात्मक होगा। अब इस, इस पे एग्जाम्पल लगाएंगे फ्रेंड्स, समझ में आ जाएगा। धनात्मक होगा, वास्तविक मान होगा, इसके अलावा परिमेय होगा और क्या होगा फ्रेंड्स, असमान होगा। तो इतने गुण होंगे इस फ्रेंड्स, ठीक है। यदि viviktikar d का मान जो होता है जीरो से बड़ा आ जाएगा और पूर्ण वर्ग होगा तो ये धनात्मक होगा, वास्तविक होगा, परिमेय होगा और असमान कहलाएगा, ठीक है। पूर्ण वर्ग का मतलब होता है फ्रेंड्स, जैसे 4 आ गया तो 4 क्या है, 2 का वर्ग है, तो इस तरह फ्रेंड्स ये पूर्ण वर्ग आएगा। दूसरा पॉइंट यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स, यदि इसी d का मान जो होगा जीरो से बड़ा आएगा, ठीक है, d का मान जीरो से बड़ा हो गया और ये पूर्ण वर्ग ना हो, यानी ये पूर्ण वर्ग नहीं है, ठीक है, पूर्ण वर्ग क्या है फ्रेंड्स, नहीं है। देखिए जब पूर्ण वर्ग नहीं होगा तो इसकी मूल की प्रकृति क्या होगा फ्रेंड्स, तो इसका होगा आपका पहले नंबर तो ये धनात्मक होगा, ठीक है, वास्तविक होगा, इसके अलावा फ्रेंड्स ये अपरिमेय होगा। क्या होगा? अपरिमेय और असमान होगा। ठीक है, ये चार गुण इसमें भी हो गए। देखिए इसमें d का मान जीरो से बड़ा है और जो मान आ रहा है d का पूर्ण वर्ग है तो ये धनात्मक, वास्तविक, परिमेय, असमान होगा। लेकिन यही d का मान जीरो से बड़ा होगा तो ये पूर्ण वर्ग नहीं, यदि पूर्ण वर्ग नहीं होगा, जैसे आपका यहाँ पर d हल के बीच को मान फोर ए सी का मान ज्ञात किए और उसका मान तीन आ गया, पाँच आ गया, तो पूर्ण वर्ग नहीं है, तो इस तरह मान आ गया तो धनात्मक, वास्तविक, अपरिमेय और असमान कहलाएगा। तीसरा पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इस पे हम एग्जाम्पल देखेंगे जिससे आपका ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो आप घबराइए मत, इसके साथ एग्जाम्पल भी देखेंगे। देखिए फ्रेंड्स अब क्या होता है कि d का मान जो होता है जीरो से कम आ जाए, तो जब d का मान यानी यहाँ पे जो d का मान है जीरो से कम आएगा तो इसका मतलब इसका क्या हो जाएगा कि ये पहले नंबर तो आपका आएगा ऋणात्मक आएगा, क्या आएगा फ्रेंड्स, ऋणात्मक हो जाएगा। ठीक है, फिर इसके बाद क्या होगा फ्रेंड्स, काल्पनिक मान होगा। क्या होगा ये, काल्प काल्पनिक होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चौथा पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे चौथा पॉइंट, यदि इस d का मान क्या हो, जीरो के बराबर हो, जब इस d का मान जीरो के बराबर होगा तो इसकी मूल की प्रकृति आपकी होगी वास्तविक कहलाएगी, वास्तविक और क्या होगा फ्रेंड्स, समान। फ्रेंड्स आपको बता दें कि इस वाले पॉइंट पे सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, इस पॉइंट को आप याद रखिएगा कि d equal to zero जब होगा तो वास्तविक मूल होगा और समान होगा। तो फ्रेंड्स ये चार पॉइंट आप याद रखिएगा। चलिए एक बार दिखा देते हैं viviktikar यानी डी बी इसको मान फोर ए सी का मान यदि जीरो से बड़ा आता है तो ये धनात्मक होगा, वास्तविक होगा, परिमेय होगा, असमान होगा। ठीक है, यदि डी का मान जीरो से बड़ा होगा तो धनात्मक, वास्तविक, अपरिमेय और असमान होगा। यदि डी का मान जीरो से कम हो जाएगा तो ऋणात्मक, काल्पनिक होगा। यदि डी बराबर जीरो है तो वास्तविक और समान है। फ्रेंड्स चलिए ये तो आपका बेसिक कंसेप्ट था। अब इस पे हम कुछ एक दो एग्जाम्पल लगाते हैं जिससे आपका ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। आपके सामने पहला एग्जाम्पल है टू एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस चार इक्वल टू जीरो के मूल होंगे। आपको यहाँ पे मूल की प्रकृति ज्ञात करना है कि आपका मूल कैसा होगा, वास्तविक होगा, परिमेय होगा, अपरिमेय होगा, क्या होगा बताना है। देखिए फ्रेंड्स जब भी मूल की प्रकृति आपको बताना होगा तो आपको पहले b square minus four a c ज्ञात होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, टू एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस चार इक्वल टू जीरो, तो आप क्या करेंगे कि a x square plus b x plus c equal to zero से तुलना कीजिए। तुलना करने पर जब तुलना करेंगे तो ए का मान कितना आएगा, ए का मान आपका दो आएगा, ठीक है। देखिए ए का मान दो है और बी का मान कितना है आपका पाँच और सी का मान कितना है फ्रेंड्स चार है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, डी का मान ज्ञात करें। डी बराबर क्या होता है, B square minus four A C. चलिए यहाँ पर रखते हैं, बी का मान कितना है पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस फोर ए का मान कितना है फ्रेंड्स दो है, सी का मान कितना है चार है। चलिए देखिए पाँच का स्क्वायर कितना है तो पच्चीस माइनस चार दूना के आठ, आठ चौको बत्तीस, घटाइए फ्रेंड्स कितना आ रहा है आपका, जब यहाँ से बत्तीस में से पाँच घटाएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस सात। अब देखिए फ्रेंड्स क्या है आपका, क्या हुआ यहाँ पे जो डी का मान है क्या है, ऋणात्मक में आ रहा है ना, किस में आ रहा है ऋणात्मक। डी का मान किस में आया फ्रेंड्स ऋणात्मक। तो चलिए आपको दिखाते हैं, देखिए डी का मान जब ऋणात्मक आएगा, देखिए डी का मान जीरो से कम है और जब ये ऋणात्मक होगा तो क्या होगा आपका मूल काल्पनिक होगा ना। तो यहाँ पे आपका मूल की प्रकृति कैसा होगा, मूल की प्रकृति आपकी क्या होगी, यहाँ पे लिख सकते हैं मूल की प्रकृति काल्पनिक होगी, ठीक है, काल्पनिक। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप आंसर दे सकते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। आपका अगला example two x square minus four x plus one equal to zero के मूल होंगे। देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, यहाँ पे आप तुलना करेंगे A x square plus B x plus C equal to zero से तुलना कीजिए। तो देखिए ए का मान कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर वाला के साथ गुणांक कितना है दो है, तो ए का मान दो हुआ, बी का मान माइनस, देखिए यहाँ माइनस है तो माइनस चार लीजिएगा, बी का मान कितना हुआ माइनस चार, इसके बाद सी का मान कितना हुआ एक हुआ, ठीक है। अब अब डी का मान ज्ञात कीजिए, तो डी बराबर आपका फॉर्मूला होता है कि B square minus four A C. देखिए बी का मान कितना है माइनस चार, तो माइनस चार का स्क्वायर कीजिए, चार गुणे ए का मान कितना है दो और सी का मान कितना है एक। चलिए देखिए चार की स्क्वायर करेंगे चार चौको सोलह हो जाएगा, चार दूना के आठ हो जाएगा, घटाएंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स आठ हुआ। यानी देखिए ये आठ आ रहा है तो क्या आ रहा है आठ, आपका आठ जो है ये धनात्मक है, क्या है धनात्मक, अर्थात कह सकते हैं कि डी का मान क्या है जीरो से बड़ा है, धनात्मक है तो जीरो से बड़ा है। अब देखिए फ्रेंड जब डी का मान जीरो से बड़ा है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आइए दिखाते हैं आपको। यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं जब डी का मान जीरो से बड़ा है तो क्या कर सकते हैं, जब डी का मान जीरो से बड़ा है और ये क्या पूर्ण वर्ग है तो धनात्मक वास्तविक परिमेय असमान लिख सकते हैं। लेकिन जब डी का मान जीरो से बड़ा है और वो पूर्ण वर्ग नहीं है तो पूर्ण वर्ग नहीं होगा तो ये धनात्मक होगा, वास्तविक हो, अपरिमेय असमान होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, चलिए आपको समझाते हैं पूर्ण वर्ग और पूर्ण वर्ग नहीं है से मतलब क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ डी का मान क्या है आठ है, तो अब बताइए आठ किसी संख्या का वर्ग है तो आप बोलेंगे कि नहीं आठ किसी संख्या का वर्ग नहीं है। तो जब आठ किसी संख्या का वर्ग नहीं है तो डी का मान जीरो से बड़ा है, तो ये इसके मतलब हुआ कि पूर्ण वर्ग ये नहीं है, पूर्ण वर्ग नहीं है, ठीक है। जब पूर्ण वर्ग नहीं है तो इसके मूल की प्रकृति आप क्या लिखेंगे, मूल की प्रकृति लिखेंगे ये धनात्मक है, ठीक है। फिर इसके बाद लिखेंगे वास्तविक है। इसके बाद आप फ्रेंड्स लिखेंगे अपरिमेय, अपरिमेय और लिखेंगे असमान, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप बता सकते हैं कि mulo ki prakriti क्या है और कैसे सवाल निकाल सकता है। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। आपका अगला, अगला एग्जाम्पल है फ्रेंड्स और ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इस पे आपके बोर्ड के एग्जाम में कई क्वेश्चन पूछा जा चुका है अभी तक। देखिए फ्रेंड्स, तीन एक्स स्क्वायर माइनस छः x plus k equal to zero के मूल समान है तो के का मान, तो इस प्रकार के आपके एग्जाम बहुत प्रश्न पूछते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा, आप के की जगह पे यम यन कुछ कोई भी अक्षर दे सकता है। तो आप फ्रेंड्स इसमें क्या करेंगे, पहले लिखेंगे a x square plus b x plus c equal to zero से तुलना करने पर, ठीक है, यहाँ पर लिखे तुलना करने पर इस प्रकार लिखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स लिखेंगे ए का मान कितना हो जाएगा आपके, ए का मान होगा तीन और बी का मान कितना हो जाएगा माइनस छः और सी का मान हो जाएगा फ्रेंड्स के। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे कि आप यहाँ पे देखिए ये चीज़ दिया है कि मूल समान है, तो मूल समान कब होता है कि जब डी का मान जब जीरो होगा तो मूल समान होता है, ये याद रखिएगा। और डी का मान होता है b square minus four a c equal to zero. अब यहाँ पे आप क्या कीजिए, बस सिर्फ मान रख दीजिए, बी का मान कितना है माइनस छः, तो माइनस छः का स्क्वायर कर लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, चार गुण ए का मान कितना है तीन और सी का मान है के। अब इसी को हल करना, छः के स्क्वायर कितना होता है छत्तीस, चार तीन बारह के इक्वल टू जीरो। पक्षांतर कर लीजिए, देखिए छत्तीस, अब माइनस बारह के को पक्षांतर प्लस बारह के हो जाएगा, और यहाँ के का मान ज्ञात करना है तो अब क्या कीजिए कि यहाँ पक्षांतर कर लीजिए, यानी छत्तीस बारह को पक्षांतर करेंगे नीचे बारह आएगा बराबर के हो जाएगा। देखिए बारह के बारह, बारह तीन छत्तीस, तो के बराबर फ्रेंड्स कितना आपका मान हो जाएगा, के बराबर आपका मान होगा तीन। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से इस प्रश्न को आप लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप mulo ki prakriti के बारे में आप समझ गए होंगे, इस पे एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।